नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education Guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे October 2020 महीने के most important Haryana current affair की, और इसकी pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हमने जनवरी से लेके अब तक के most important Haryana current affair की pdf file भी बना रखी है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं।
और फ्रेंड, अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड, हमने एक Haryana gk की बुक तैयार कर रखी है, अगर आप उसे लेना चाहते हैं, इसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।
तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं। और हाँ, आपको भी इनके साथ के साथ आंसर देने हैं और वीडियो के एंड में कमेंट करके बताना है आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, एशियन महिला शूटर रैंकिंग में मनु भाकर कौन से स्थान पर हैं? तो बताइए, आपके ऑप्शन ये रहे। तो बताइए इनमें से कौन सा आंसर सही है? तो आंसर आ जाएगा ए, यानी पहले स्थान पे मनु भाकर है पहले स्थान पे। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा का दूसरा मानसून सत्र कब से शुरू हुआ? तो ये कब से शुरू हुआ बताइए। तो फ्रेंड, ये शुरू हुआ है पाँच नवंबर से। कब से? पाँच नवंबर से। आंसर क्या हो गया? बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईस October 2020 को रनवे विस्तार के लिए भूमि पूजन करके कौन से हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय विमानन हब विकसित करने की शुरुआत की? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड, इसका आंसर आ जाएगा हिसार। आंसर क्या होगा? बी। अगला क्वेश्चन है, एनीमिया मुक्त भारत अभियान में हरियाणा कौन से स्थान पर रहा? तो बताइए हरियाणा कौन से स्थान पर रहा? तो फ्रेंड, हरियाणा रहा पहले स्थान पे। आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा सरकार पराली जलाने की एक भी घटना नहीं होने वाले गांव की पंचायत को कितने रुपए की राशि देगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड, हरियाणा सरकार देगी दस लाख रुपए की राशि। आंसर क्या होगा? डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा में एक नवंबर 2020 को कौन से नंबर का स्थापना दिवस मनाया गया? तो ये कौन से नंबर का बनाया गया बताइए। तो फ्रेंड, ये बनाया गया पचपनवें नंबर का। आंसर क्या होगा? सी। देखो, स्थापना दिवस तो मनाया गया पचपनवें नंबर का। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे एक नवंबर 2020 को कितने वर्ष हो गए हरियाणा को अलग राज्य बने हुए, तो आंसर आ जाएगा चौवन वर्ष। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2020 में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खेलो इंडिया खेलों का आयोजन कहाँ पर होगा? तो ये कहाँ पे होगा बताइए।
तो फ्रेंड ये होगा पंचकुला में। आंसर क्या होगा? बी। तो आज के लिए आपका एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। हरियाणा के खेल मंत्री कौन हैं? तो बताइए हरियाणा के खेल मंत्री कौन हैं? अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के ईडब्ल्यूएस वाले उम्मीदवारों को अब हरियाणा पुलिस में कितने वर्ष की छूट दी जाएगी? तो बताइए ये छूट कितने वर्ष की दी जाएगी? तो फ्रेंड ये दी जाएगी अब पाँच वर्ष की। आंसर क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कॉलेज और विश्वविद्यालय कब से खुलेंगे? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा सोलह नवंबर से। आंसर हो गया सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा की चीनी मिलों में गन्ने के अवशेषों से जैव ईंधन तैयार किया जाएगा। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत कौन सी मिल से होगी? बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा कैथल मिल से। आंसर क्या होगा? बी। और इसका सेटअप तैयार किया जाएगा पैंतीस लाख रुपए से। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में निजी कंपनियों व उद्योगों में पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के युवाओं को रोजगार देना अनिवार्य है, सिवाय जिनकी आय न्यून से अधिक है। देखो इस बात को समझो, हरियाणा में जितने भी निजी कंपनियां हैं या उद्योग हैं उसमें ना पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के युवा काम करेंगे, यानी हरियाणा का कोई भी व्यक्ति। लेकिन अगर उस कंपनी में किसी एम्प्लॉय की सैलरी पचास हज़ार रुपये या इससे अधिक है, कोई ज़रूरी नहीं है कि पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के ही एम्प्लॉय हो। हरियाणा के पिचहत्तर प्रतिशत एम्प्लॉय कहाँ पे होंगे? जिस पोस्ट पर उस व्यक्ति की सैलरी पचास हज़ार रुपये से कम है, यानी पचास हज़ार से अगर सैलरी कम है तो वहाँ पर होंगे पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के युवा। और जिन उद्योगों में पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के व्यक्ति काम करेंगे उनके लिए सरकार अड़तालीस हज़ार रुपये सब्सिडी देगी प्रति वर्ष, और ये होगी प्रति व्यक्ति के हिसाब से, यानी हरियाणा का एक व्यक्ति पर अड़तालीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष सब्सिडी देगी हरियाणा सरकार। और इसके साथ साथ बीस साल के लिए बिजली में भी छूट मिलेगी, पहले मिलती थी दस साल, अब मिलेगी बीस साल। तो हो गया आपको याद। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, हरियाणा में महिला विकास निगम की चेयरमैन कौन बनी है? तो बताइए ये कौन बनी है? तो फ्रेंड ये बनी है बबीता फोगाट। आंसर क्या हो गया? बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्लिपकार्ट का सबसे बड़ा सप्लाई सेंटर कहाँ पर तैयार होगा? तो ये कहाँ पे तैयार होगा बताइए? तो फ्रेंड ये होगा गुरुग्राम के मानेसर में। आंसर क्या हो गया? बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा सरकार पराली को कितने रुपए क्विंटल खरीद रही है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा?
तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा पचास रुपये प्रति क्विंटल, यानी पचास पैसे की एक किलो। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कोरोना की जांच कितने रुपए में होने लगी है? तो फ्रेंड बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर आएगा बारह सौ रुपये। आंसर क्या हो गया? ए। देखो पहले होती थी पैंतालीस सौ में, फिर होगी चौबीस सौ में, उसके बाद हुई सोलह सौ में, और अब हो गई है जांच बारह सौ रुपये में। तो आंसर क्या आ गया? ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा सरकार ने धान खरीद में 25 क्विंटल प्रति एकड़ से बढ़ाकर अधिकतम कितने क्विंटल कर दिया है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? देखो फ्रेंड, पहले था 25 क्विंटल एक किले के साथ, ठीक है, अब कर दिया सरकार ने 30 क्विंटल एक किले के साथ। लेकिन अगर किसान 10% अधिक लेके आता है, यानी 3 क्विंटल अधिक, 30 और 3 33, यानी 33 क्विंटल लेके आता है, तो सरकार उसकी धान खरीद लेगी। तो अधिकतम कितनी खरीद लेगी? 33 क्विंटल। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। तो फ्रेंड ये था october 2020 का हरियाणा करंट अफेयर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और इसकी Pdf file का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं।
और फ्रेंड अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। और फ्रेंड हमने एक Haryana gk की बुक तैयार कर रखी है, अगर आप उसे लेना चाहते हैं इसे आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप ये बुक लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। हम ये बुक आपके घर पे दो से तीन दिन में पहुंचा देंगे।